यदि आपके ऊपर कर्जा चढ़ गया है, पूरी तरह कर्ज से डूब चुके हो, परेशान हो, आपके साथ साथ पूरा परिवार भी परेशान हो रहा है, तो आपको मंगलवार को यह उपाय करना है। एक दिया ले, मिट्टी का दिया, या फिर घर में आटे का दिया भी आप बना सकते हैं, लेकिन आटे का दिया बनाते समय ध्यान रखना चाहिए कि आटा शुद्ध होना चाहिए। कई लोग आटे में नमक या मसाले डाल लेते हैं, तो ऐसा नहीं करना। जो भी दिया आप लोगे उसमें चार बाती लगानी है, यानी जो भी दीपक आप खरीद कर लाओगे वो चौमुखी होना चाहिए, या फिर घर में बनाएंगे वो भी चौमुखी ही होना चाहिए। यह उपाय आप मंगलवार के दिन कर रहे हैं, इसलिए आपको इस दिए में रुई की बाती का प्रयोग नहीं करना, मोली के धागे का प्रयोग करना है, क्योंकि मोली का धागा लाल रंग का होता है, लाल रंग हनुमान जी को अति प्रिय है। इस मोली की चार बाती आप अपने दिए में लगा लेंगे। यह बाती अर्थ, काम, मोक्ष, धर्म यानी चार पुरुषार्थ को दर्शाती है। चौमुखी दिया बनाने के बाद आपको फूल वाली लौंग भी लेनी है, सिर्फ एक लौंग। यह लौंग वाला उपाय आपको सिर्फ रात में करना है, आठ से साढ़े नौ बजे के आसपास आपको यह उपाय करना है। इस चौमुखी दिए में आपको चमेली का तेल डालना है। अगर चमेली का तेल नहीं मिले तो आप शुद्ध देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह चौमुखी दिया हनुमान जी के मंदिर में लेकर जाना है। यह दिया हनुमान जी के पास रखकर आपको जला लेना है। फिर हनुमान जी के पास बैठकर सबसे पहले प्रभु राम जी के नामों का पाँच, सात या ग्यारह बार जाप करें। ऐसा करने से प्रभु राम जी बड़ी शीघ्रता से आपका काम कर देते हैं। फिर हनुमान चालीसा का पाठ करना है। फिर हनुमान जी के मंत्र ओम हम हनुमते नमः का जाप करना है। जितना भी आपके पास समय हो, सात, इक्कीस या एक सौ आठ बार जाप कर सकते हैं। फूल वाली लौंग इसी दीपक में डाल दें। फिर हनुमान जी से कर्ज मुक्ति के लिए प्रार्थना करें। आपको यह उपाय पांच मंगलवार करना है, लेकिन दो मंगलवार से ही आपको धन के रास्ते दिखाई देना शुरू हो जाएंगे, कर्ज समाप्त होना शुरू हो जाएगा।